नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही खूबसूरत और आसान सा sweater ka design बनाने के लिए बताएंगे। इसे आप हाफ स्वेटर में दीजिए, बहुत खूबसूरत लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम एक सिलाई लेंगे और इस पर हम इस तरह से धागा को, जितना आपको फंदा बनाना है उसके अनुसार धागा को डबल कर लीजिए और इस सिलाई पर इस तरह से आपको रखना है। देखिए, डबल वाला को इधर रखना आगे की ओर और पीछे की ओर रखना है सिंगल वाला धागा को। अब इस धागा पे इस तरह दोनों उंगली को डालना है और डाल करके सबसे पहले फंदा तैयार करना है। तो देखिए, हम फंदा एकदम आसान तरीका से बता देते हैं और इस तरीका से फंदा बनाने हम अपने चैनल पर बहुत सारे फंदा बनाने का डिज़ाइन भी दिए हैं। तो आप देख करके कोई भी फंदा बनाने का आप तरीका ढूंढ सकते हैं। जो फंदा आपको पसंद आए, जैसा तरीका का फंदा पसंद आए, उस तरह का फंदा आप पहले, सबसे पहले आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार आप उस पर फंदा डाल लीजिए। तो देखिए, यहाँ पर हम आपको फंदा डालने बता दिए हैं। अब ये यहाँ पर फंदा तैयार हो गया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जब लास्ट हो जाएगा आपका, जितना फंदा चाहिए उतना बन जाएगा, तब आप यहाँ पर एक गांठ दे दीजिएगा। इस तरह से इसको गांठ दे दीजिएगा, तब ये फंदा खुलेगा नहीं और एकदम टाइट रहेगा। अब देखिए, हम दूसरा सिलाई को लेंगे और इस पर हम बॉर्डर बनाएंगे। सबसे पहले बॉर्डर बनाना है, उसके बाद ही आप डिजाइन बना सकते हैं। तो आपको सबसे पहले देखिए, बॉर्डर बनाने के लिए यहाँ पर उल्टा और सीधा का हम एकदम साधारण सा बॉर्डर बना के बताते हैं। और हम अपने चैनल पर बहुत सारा बॉर्डर भी दिए हैं, आपको जिस तरह का बॉर्डर बनाना हो आप बॉर्डर बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम पहले सबसे पहले सीधा से बना लिए, एक फंदा सीधा और एक फंदा ऐसे उल्टा बनाएंगे। देखिए, इस तरह एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा यहाँ पर सीधा बनाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे। तो बॉर्डर हम इस तरह से पूरी सिलाई बना लेंगे, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। तो पहला सिलाई हमारा इसी तरह से बनेगा, एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा। तो ये हम बॉर्डर बनाने आपको बता रहे हैं। तो इस तरह से आप पूरी सिलाई बना लीजिए। देखिए, यहाँ पर पूरी सिलाई बना लिए हैं। अब हम बनाएंगे दूसरा सिलाई, बॉर्डर का दूसरा सिलाई। तो देखिए, बॉर्डर का दूसरा सिलाई हम जैसे पहला सिलाई बनाए हैं उसी तरह से बनाएंगे। सिर्फ ये करना है कि जो पहला सिलाई में हम उल्टा बनाए थे उसको इस तरफ से सीधा बनाएंगे और जो सीधा बनाए थे उसको उल्टा बनाएंगे।
तो यहाँ से हम शुरू करेंगे। इसको देखिए सीधा अंत में सीधा हुआ था तो इसको हम उल्टा से ऐसे उतार लेंगे। फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा को सीधा बना लेंगे। इसको हम उधर से उल्टा बनाए थे, इधर से सीधा बनाएंगे। और ऐसे देखिए आपको देखने में सीधा लगेगा कि ये सीधा फंदा है। तो जो फंदा इधर से सीधा दिख रहा है उसको सीधा बनाना है और जो फंदा उल्टा दिख रहा है उसको उल्टा बनाना है। इस तरह से पूरी सिलाई बनाते जाना है, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। इस तरह से हम पूरी सिलाई बना लेंगे। तो हम पूरी सिलाई बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम दो सिलाई बना लिए हैं और हम दो सिलाई और हम रिपीट करके आपको दिखाते हैं। इसी को रिपीट कर देंगे ताकि आपको बॉर्डर दिखाई देना शुरू कर दे। देखिए यहाँ पर हमारा बॉर्डर कंप्लीट हो गया है। हम यहाँ पर चार सिलाई बॉर्डर का बना करके आपको बताए हैं। अब हम इस पर डिज़ाइन बनाएंगे। ये बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन है और इसको अगर आप हाफ स्वेटर में दीजिए, जेंट्स के हाफ स्वेटर में, तो ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलिए अब हम आपको डिज़ाइन बताते हैं। तो डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले पहला फंदा को ऐसे सीधा से उतार लेते हैं, धागा को आगे करेंगे और यहाँ पर दो फंदा को एक फंदा बनाएंगे। देखिए दो फंदा का एक फंदा, फिर एक फंदा में उल्टा से बनाएंगे, दो फंदा का एक फंदा। फिर यहाँ उल्टा से इस तरह से धागा को ऐसे लपेट के, इसको निकालेंगे नहीं, सिर्फ धागा को ऐसे लपेट के इस फंदा को ऐसे गिरा देंगे। देखिए अब यहाँ पर दो फंदा हो गया। यहाँ पर देखिए एक फंदा जो यहाँ पर उल्टा से फिर से दो फंदा लेंगे और दो फंदा का एक फंदा कर देंगे। देखिए है ना, बहुत आसान है। और एक फंदा पे फन धागा डाल के बिना बनाए इसको ऐसे उतार लेंगे। फिर उल्टा से ही दो फंदा का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा पे इस तरह से धागा डाल के और ऐसे उतार लेंगे, इसको बनाएंगे नहीं। अब देखिए फिर दो फंदा का एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा पे उल्टा से ही इस तरह धागा लपेट के उतार लेंगे, फिर दो फंदा का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा। फिर यहाँ देखिए एक फंदा पे धागा ऐसे लपेट के उतार देंगे। फिर यहाँ दो फंदा उल्टा से दो फंदा का एक फंदा बनाएंगे। इस तरह से पूरे स्वेट मतलब पूरी सिलाई में इसी तरह से बनाएंगे। दो फंदा का एक फंदा उल्टा बनाना है, फिर एक फंदा में ऐसे धागा डाल के सिर्फ उतार देना है धागा को, सिलाई से फंदा को। फिर दो फंदा का एक फंदा, एक फंदा में इस तरह से डाल के उतार देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास दो फंदा बच गया है, तो इसको हम यहाँ से नहीं बनाएंगे, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बना देंगे इसको। इस दो फंदा को नहीं बनाएंगे, ये सिलाई सिलाई करने में हमें काम देगा। अब देखिए हम उल्टा के तरफ से बताते हैं। उल्टा के तरफ से देखिए कैसे बनाना है। ये जो फंदा हम उतार लेंगे उल्टा के तरफ से, अब इस फंदा को सीधा से बना लेंगे। इसको नहीं बुने थे, इसको हम सीधा से बना लेंगे। ये दोनों फंदा तो मेरा एक्स्ट्रा हो गया। अब देखिए धागा को आगे करेंगे और यहाँ पर देखिए जो जाली जैसा फंदा बना हुआ है इसको हम इस तरह से उतार लेंगे, इसको बुनेंगे नहीं। और इस दो फंदा को उल्टा बना लेंगे, एक दो, दो फंदा उल्टा बना लिए। फिर इस जाली वाला फंदा को ऐसे उतार लेंगे, इसको नहीं बुनेंगे। फिर यहाँ पर दो फंदा उल्टा बना लेंगे, इस तरह से करेंगे। देखिए इसको उतार लिए, ये देखने से ही लग रहा है आपको कि उतारने लायक है, देखिए है ना, जाली वाला लग रहा है यहाँ पर देखने से, ये एक्स्ट्रा फंदा लग रहा है। ये जो हम सिर्फ चढ़ा के उतारे थे उसी को इस तरह से उतार लेना है। और फिर यहाँ पर दो फंदा उल्टा बनाना है, फिर इसको उतार लिए, फिर दो फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर इसको उतार लिए, फिर इसको दो फंदा को उल्टा बनाएंगे। पूरी सिलाई इसी तरह बनाना है। एक फंदा जो एक्स्ट्रा था इसको हम उतार लेंगे और दो फंदा को उल्टा बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमारा एक फंदा जो हमारा सीधा से था इसको हम सीधा से बुन देंगे। देखिए इस तरह ये हमारी पूरी सिलाई बन गया है। अब हम इसको इसी तरह से देखिए तीसरा सिलाई में इसी को हम अब रिपीट करेंगे। तो हम एक बार रिपीट कर देते हैं। एक फंदा को हम उल्टा उतार लिए। अब यहाँ पर देखिए जिस फंदा पे यहाँ पे चढ़ा हुआ है इस दो फंदा को एक फंदा करेंगे।
इस फंदा पे ऐसे धागा चढ़ा के उतार लिए और दो फंदा का एक फंदा। जो दो फंदा एक साथ दिख रहा है, जो ऐसे चढ़ा हुआ है, उस दो फंदा को एक फंदा बना देंगे और एक फंदा जो अलग दिख रहा है इस पे इस तरह से धागा डाल करके और उतार लेंगे, इसको नहीं बुनेंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई बनाएंगे। एक फंदा एक अलग जो है इस पे धागा डाल के उतारेंगे और दो फंदा को एक फंदा करेंगे। देखिए एकदम आसान है और ये जैसे ही आप शुरू करेंगे बनाना आपको एक्स्ट्रा दिखने लगेगा अलग कौन है और दो पर चढ़ा हुआ कौन है। तो ये देखिए अलग दिख रहा है, इस पे चढ़ा के उतार लिए और ये देखिए आपको फंदा चढ़ा हुआ दिखेगा। इस दो फंदा को एक फंदा कर देना है। इस तरह से आपको पूरी सिलाई में रिपीट करनी है। बस दो सिलाई का ये डिजाइन है, एक में इसी तरह करना है। अब यहाँ देखिए दो फंदा एक्स्ट्रा है, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से हम पूरी सिलाई बना लिए, रिपीट करके आपको दिखा दिए। इसी तरह से आप जब रिपीट करते जाएंगे तो आपको पूरा डिजाइन दिखने लगेगा।
दोस्तों जब आप पूरा डिजाइन बना लेंगे तो आपको इस तरह से दिखने लगेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater ka design कैसा लगा कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे। धन्यवाद, thank you.